Hello friends, मैं हूँ रंजू, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है एक नई रेसिपी के साथ। ग्राइंडिंग जार लिए हैं, इसमें एक कप मूंगफली डालेंगे। मूंगफली को रोस्ट कर लिए थे, उसका छिलका हटा दिए हैं। एक चौथाई कप चना दाल डालेंगे, चना दाल को भी रोस्ट कर लिए हैं। थोड़ा सा कच्चा नारियल डालेंगे, तीन लहसुन की कलियां डालेंगे, तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें पानी डाल देते हैं। अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं। chutney को ग्राइंड कर लिए हैं, पूरी तरह से बारीक ग्राइंड किए हैं। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। chutney ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। पानी को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। नहीं ज़्यादा गाढ़ा है, नहीं ज़्यादा पतला है, देख सकते हैं। अब इसको तड़का लगा देते हैं। तड़का पैन को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अब इसमें तेल डाल देते हैं। तेल को गर्म होने देते हैं। अब इसमें थोड़ा सा राई डाल देंगे, दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। अब इसमें दस कढ़ी लीव्स डाल देंगे। इन सारे चीज़ों को हल्का सा कलर चेंज होने देते हैं। हल्का सा कलर चेंज हो गया है, अब इसमें डाल देते हैं। तड़का को chutney में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मूंगफली चना दाल का chutney बनकर रेडी हो गया। मैं जब भी डोसा या इडली बनाती हूँ तो घर में ये chutney ज़रूर बनाती हूँ, बच्चों लोग को बहुत पसंद आता है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। chutney बनकर रेडी हो गया। अब दूसरा chutney बना लेते हैं। पैन को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। इसमें तेल डाल देते हैं। तेल को गर्म होने देते हैं। अब इसमें एक चम्मच उड़द दाल डाल लेंगे, एक चम्मच चना दाल। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब इसमें कटी हुई प्याज डाल देंगे। एक बड़ा साइज़ का प्याज लिए हैं, इसे काट लिए हैं। प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने तक भूनेंगे। अब इसमें तीन कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। अब इसमें थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, पाँच लहसुन की कलियां डाल देंगे। इन सारे चीज़ों को हल्का सा कलर चेंज होने देते हैं।
प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया। अब इसमें टमाटर डाल देते हैं। एक बड़े साइज़ का टमाटर लिए हैं, इसे काट लिए हैं। टमाटर और प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। अगर आपको chutney ज़्यादा बनाना है तो इन सारे चीज़ों को क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। टमाटर काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, गैस को ऑफ़ कर देते हैं। इसको पूरी तरह से ठंडी होने देते हैं। भुना हुआ टमाटर प्याज पूरी तरह से ठंडी हो गया है। अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं, ग्राइंडिंग जार में डाल देते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, नमक नहीं डाल लेते हैं। फिर से इसे ग्राइंड कर लेते हैं। chutney को ग्राइंड कर लिए हैं, पूरी तरह से बारीक ग्राइंड किए हैं। इसे एक बाउल में निकाल देते हैं। chutney ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। नहीं ज़्यादा गाढ़ा है, नहीं ज़्यादा पतला है। अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तड़का पैन को गर्म होने के लिए रख दिए हैं, इसमें तेल डाल देते हैं। अब इसमें साबुत दो लाल मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच राई डाल देंगे, एक चम्मच उड़द दाल। इन सारी चीज़ों को कलर चेंज होने देते हैं। अब इसमें आठ से दस कढ़ी लीव्स डाल देंगे। इन सारे चीज़ों को कलर चेंज होने देते हैं। गैस को लो फ्लेम पे रखे हैं। हल्का सा कलर चेंज हो गया है। गैस को ऑफ़ कर देते हैं। अब chutney में तड़का को डाल देते हैं। तड़का को chutney में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। chutney बनकर रेडी हो गया। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। अब तीसरा chutney बना लेते हैं। ग्राइंडिंग जार लिए हैं। अब इसमें एक कप नारियल डाल देंगे। ताज़ी नारियल लिए हैं। नारियल को छोटे पीसेस में काट लिए हैं, इसका ब्राउन पार्ट हटा दिए हैं। अब इसमें एक चौथाई कप चना दाल डाल देंगे। चना दाल को हल्का सा रोस्ट कर लिए हैं। अब इसमें आधा बाउल हरी धनिया डाल देंगे, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, चार हरी मिर्च। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो हरी मिर्च कम भी डाल सकते हैं। तीन लहसुन की कलियां डाल लेंगे। अब इसमें दो चम्मच दही डाल लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे, एक छोटी चम्मच। अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं। chutney को ग्राइंड कर लिए हैं, पूरी तरह से बारीक ग्राइंड किए हैं। अब एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अगर आपको नारियल का chutney ज़्यादा बनाना है तो इन सारे चीज़ों को क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं।
अब chutney में तड़का लगा लेते हैं। तड़का को तैयारी करते हैं। तड़का पैन को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। इसमें तेल डाल देते हैं। तेल को गर्म होने देते हैं। गैस को लो फ्लेम पे रखे हैं। अब इसमें दो साबुत लाल मिर्च डालेंगे। एक चम्मच राई डालेंगे। एक चम्मच उड़द दाल, दस कढ़ी लीव्स। इन सारी चीज़ों को हल्का सा कलर चेंज होने देते हैं। कलर इसका चेंज हो गया है। गैस को ऑफ़ कर देते हैं। अब chutney में तड़का को डाल देते हैं। तड़का को chutney में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। नारियल को हरी chutney बनकर रेडी हो गया। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। अब चौथा chutney बना लेते हैं। ग्राइंडिंग जार लिए हैं। अब इसमें ग्रेट किया हुआ नारियल डाल देते हैं। ताज़ा नारियल लिए हैं। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, दो कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच साबुत धनिया। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक, दो से तीन लहसुन की कलियाँ भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं। chutney को ग्राइंड कर लिए हैं। अब एक बाउल में इसे निकाल लेते हैं। अब तड़का लगा लेते हैं। तड़का पैन को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अब इसमें तेल डाल देते हैं। तेल को गर्म होने देते हैं। गैस को लो फ्लेम पे रखे हैं। अब इसमें एक चम्मच राई डाल लेंगे, दो साबुत लाल मिर्च। अब इसमें आठ से दस कढ़ी लीव्स डालेंगे। इन सारी चीज़ों को हल्का सा कलर चेंज होने देते हैं। हल्का सा कलर चेंज हो गया है। गैस को ऑफ़ कर देते हैं। अब chutney में तड़का को डाल देते हैं। तड़का को chutney में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। chutney बनकर रेडी हो गया। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। चारों chutney को सर्व कर दिए। देख सकते हैं देखने में कितना टेस्टी लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।